दोस्तों सीएनजी लेने वाले आज की डेट में इस तलाश में है कि कब जो है tata punch C N G launch हो, क्या उसके प्राइसेस होंगे, क्या उसका सब कुछ होगा और कब वो उसको बुक करवाकर उसको फाइनली परचेज कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, आप हैं EM cars पर, एवरी मेड कार्स, और इसी तरीके की all sort of automotive information, drive reviews, walk rounds, everything I made on this channel. अगर आपको जेन्युइन कंटेंट देखना पसंद है गाड़ियों से रिलेटेड तो जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिए आगे बढ़ने से पहले। दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं tata punch C N G के बारे में, और ये गाड़ी अभी टेस्टिंग के दौरान देखी गई है। कैसे हम कह सकते हैं कि ये गाड़ी आपकी सीएनजी गाड़ी है, वो ऐसे कि इस गाड़ी में अगर आप देख सकते हो कि आपका जो स्पेयर टायर है उसकी पोजीशन अंडर the hood आपको देखने को मिल रही है। यूजुअली ये टायर जो है आपका डिक्की में आता है, लेकिन क्योंकि वहां पर दो छोटे छोटे तीस तीस लीटर के सिलेंडर लगाए गए हैं, इस टायर की पोजीशन जो है वो नीचे आ जाती है। अब tata punch C N G को शोकेस किया गया था ऑटो एक्सपो दो हज़ार तेईस में, जहां पर कि टाटा ने पहली बार इसके अंदर डुअल सिलेंडर टेक्नोलॉजी का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया था। किस लिए किया था? इसलिए किया था क्योंकि सीएनजी गाड़ी जब भी कोई खरीदता है सबसे बड़ी समस्या उसको होती है बूट स्पेस की। अगर आप हैचबैक गाड़ियां देखोगे, आप अगर टाटा की टियागो सीएनजी देखोगे, मारुति की वैगनार सीएनजी देखोगे, कोई भी सीएनजी गाड़ी सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है उसमें बूट स्पेस बिल्कुल ना के बराबर होता है। तो आपको अपना लगेज जो है या तो वो रियर सीट पर अकोमोडेट करना पड़ता है या फिर बहुत ही छोटी मोटी कोई चीज आप जो है उसमें रख सकते हो। इसका एक अच्छा विकल्प आज की डेट में ब्रीजा सीएनजी देखने को मिलती है, वहां पर आपको ठीक ठाक बूट स्पेस देखने को मिल जाती है और ब्रीजा सीएनजी लॉन्च भी हो चुकी है और सबसे अच्छी बात यह कि सारे वेरिएंट्स में अवेलेबल है। अब मैं बात करूंगा आपसे टाटा की सीएनजी गाड़ियों की। यहाँ पर ऑल्ट्रो सीएनजी जो कि अगेन डुअल सिलेंडर टेक्नोलॉजी के साथ में आती है वो ऑलरेडी लॉन्च्ड है, प्राइसेस आउट हैं, बुकिंग्स और डिलीवरीज ओपन हो चुकी हैं। अब टाटा सीएनजी की अगर मैं स्पेसिफिकली punch cng की बात करूं तो यहाँ पर जो गाड़ी नोटिस हुई है वो आपकी व्हाइट कलर की गाड़ी है, जिसमें कि आपको स्पेयर टायर जो है बिलो the hood देखने को मिल रहा है और यहाँ पर कोई भी कैमोफ्लाज वगैरह नहीं किया गया है, ना ही कोई सीएनजी का स्टिकर जो है आपको विंडशील्ड पर देखने को मिलता है। इसी तरीके से एल्ट्रो सीएनजी में भी आपका जो स्पेयर टायर है वो आपका बूट के नीचे पोजीशन किया गया है। अगर थोड़ी सी इसके स्पेक्स की बात करूं तो यहाँ पर आपको रेवोट्रॉन बारह सौ सीसी का थ्री सिलेंडर इंजन देखने को मिलेगा, जो कि आपका चौरासी बी एच पी के पावर और एक सौ तेरह न्यूटन मीटर्स का पीक टॉर्क जनरेट करता है आपका पेट्रोल मोड में, और सीएनजी में ये रिड्यूस होके हो जाएगा छिहत्तर बी एच पी की पीक पावर और सत्तानवे न्यूटन मीटर्स का टॉर्क। यहाँ पर सीएनजी में सिर्फ आपको मैनुअल ट्रांसमिशन ही देखने को मिलेगा। अगर यहाँ पर मैं सीएनजी की कैपेसिटी की बात करूं तो साठ लीटर्स वाटर इक्विवेलेंट कैपेसिटी आपको देखने को मिलेगी। और यहाँ पर जो स्पेशल बात आपको इस गाड़ी में देखने को मिलेगी वो होगी आपकी इलेक्ट्रिक सनरूफ, जो कि आपके पेट्रोल वेरिएंट में नहीं ऑफर की जाएगी, सिर्फ वो आपको सीएनजी वेरिएंट के साथ में देखने को मिलेगी।
उसके अलावा अगर मैं बात करूं यहाँ पर थोड़े बहुत फीचर्स की, तो इस गाड़ी में सेफ्टी का पूरा ध्यान रखा गया है। हमें पहले से पता है कि ये गाड़ी five star global N CAP rating में अचीव करके आई है और ये गाड़ी काफी सॉलिड और स्टडी फील होती है। यहाँ पर सिक्स एयरबैग्स भी आपको देखने को मिलेंगे, प्रोजेक्टर हेलोजन हेडलैम्प्स देखने को मिलेंगे, सोलह इंच के अलॉय व्हील्स देखने को मिलेंगे, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल ए सी देखने को मिलेगा, रियर ए सी वेंट देखने को मिलेंगे, हाइट एडजस्टेबल ड्राइवर सीट देखने को मिलेगी और सेवन इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम भी आपको देखने को मिलेगा। देखना ये होगा कितनी जल्दी ये गाड़ी आती है, लेकिन जिस हिसाब से टेस्टिंग वगैरह चल रही है उस हिसाब से मेरे हिसाब से जो अभी मंथ चल रहा है मई का, जो कि खत्म हो चुका है, जून के आसपास ये गाड़ी लॉन्च हो सकती है, मिड में या फिर एंड तक जाते जाते, और उसके बाद में हमें जुलाई में ये गाड़ी सड़कों पर दौड़ती हुई दिखाई दे सकती है। I hope आपको कहीं ना कहीं इससे हेल्प मिली होगी आइडेंटिफाई करने में कि अगर आप सीएनजी गाड़ी के लिए प्रोस्पेक्टिव बायर हैं तो आप इस गाड़ी का वेट कर सकते हैं। आपके मन में कोई डाउट्स, कोई कंसर्न्स, कोई कंपेरिजन्स आप कराना चाहते हैं तो आप जरूर कमेंट सेक्शन में मेंशन करिएगा। I try to make a video on that. Bye bye, thank you so much for watching this video and remember दोस्तों, always drive safe. Bye bye.